सुनील कुमार शर्मा जी का प्रश्न है, गुरुजी अपने सनातन धर्म को बढ़ाने के लिए क्या करें, उसकी रक्षा कैसे करें? हमारा सनातन धर्म बहुत खतरे में है, हम सनातन धर्म वाले क्या करें गुरुजी? हम सभी सनातनियों को हम पहले स्वयं अपने धर्म का पालन करें। सनातन धर्म की रक्षा करना हो तो सनातन धर्म की रक्षा ना कहने से होगी और ना तो ये रटने से होगी कि रक्षा हो रक्षा हो, करने से होगी। हम स्वयं पहले धर्म को पहचानें और हम स्वयं पहले धर्म पर आरूढ़ स्वयं हो जाएं, है ना। धर्म क्या है? सनातन धर्म का मूल क्या है? मातृदेवो भव। अपनी माँ को भगवान मानो, अपने पिता को भगवान मानो, अपने गुरु को भगवान के नज़रिए से देखो और सबके साथ भला करो। ये सनातन धर्म का मूल है। परहित सरिस धर्म नहीं भाई, पर पीड़ा सम नहीं अधमाई। हम खुद अच्छे बने, औरों को अच्छा बनाएं, यही प्रचार है। हम जब तक स्वयं अच्छे नहीं होंगे तो हम दूसरों को अच्छा कैसे बनाएंगे? जिसको बनाने जाएंगे वो यही कह देगा पहले खुद तो कर लो। इसलिए स्वयं को बदलना ज़रूरी है। परिवर्तन दूसरों से नहीं, खुद से। इसी से सनातन धर्म का प्रचार हो जाएगा। और सनातन धर्म के प्रचार के लिए हम सभी भारतीय क्या करें कि सबको गीता रामायण के बारे में बताएं। एक्चुअली हमारे सनातन धर्म में ना लोगों को यही नहीं पता गीता क्या है, रामायण क्या है। आज लोगों से पूछो कि रामायण और रामचरितमानस में क्या अंतर है, किसने लिखी है, सौ में से पंचानवे लोगों को नहीं पता कि रामायण और रामचरितमानस क्या है। नहीं पता, आपको नहीं पता, जबकि आप सनातनी हो। बताओ रामायण और रामचरितमानस में क्या अंतर है? बहुत सुंदर। दोनों के राइटर अलग अलग हैं, लेखक अलग अलग हैं, ठीक है। ये बात लोग नहीं जान रहे हैं। उनको लगता है रामायण रामचरितमानस एक ही है, उनको लगता है भागवत और भगवत गीता एक ही है। ना जी, श्रीमद् भागवत अलग है, भगवत गीता अलग है। अब ये सनातन धर्म का आप लोग जानकारी पहले हासिल करें, पहले खुद जान जाएं, तब तो दूसरों को जनाएंगे। इसलिए यही प्रचार है। अच्छा प्रश्न किया है सुनील जी ने। सुमन भदौरिया जी, गुरुजी अगर कोई पत्नी अपने पति की बात नहीं सुनती है और अपने माँ से दिन रात बात करती है पर अपनी सास को गाली देती है, अगर मैं कुछ कहता हूँ तो धमकी देती है, कि मैं जो कर रही हूँ अच्छा कर रही हूँ। अब देखो, ऐसी बहुओं को समझाया ही जा सकता है, ऐसी बेटियों को, ऐसी बहुओं को। और ज़रा सा माँ बाप को भी समझदार होना चाहिए कि वो अपनी बेटी से ज़्यादा लगाव ना रखें। माँ बाप, माँ का अटैचमेंट बेटी से होने के कारण ही अधिकाधिक बेटियों का घर बिगड़ता है। ये समस्याएं लगभग सबकी ही हैं, लगभग। शादी के बाद बेटियों का अटैचमेंट छूटता नहीं है। और वहाँ देखो, एक बात बताएं, जब घर बनता है ना नया, तो घर के चार दीवारी में बाहर का बारिश का पानी ना आए, इससे हमें बचाना पड़ता है, है ना, नहीं तो उसकी नींव कमज़ोर कर देता है पानी। उसी तरह ससुराल में जाने के बाद बेटी अब ससुराल की हो गई है, माँ से संबंध रखे, प्यार रखे, थोड़ा ठीक है। ज़्यादा आएगा तो फिर वो नींव कमज़ोर पड़ने लग जाएगी, पति ही बोलने लगेगा कि अब जाओ अपने माँ के पास ही रहो, और ज़रा सा ऐसा बोल दिया तो पत्नी तो बिल्कुल ठीक है, मैं चली, कोई माँ बाप को मैं बोझ थोड़ी थी, लो भैया चली गई। ऐसे रिश्ते टूट जाते हैं। समझदारी ये नहीं है, रिश्तों की जिम्मेदारी सबके ऊपर है। यदि मैं अपनी जिम्मेदारी निभा रहा हूँ तो आपका भी धर्म है, पत्नी यदि निभा रही है तो पति का भी धर्म है, और पति निभा रहा है पत्नी, मिलजुल के रिश्तेदारी निभाई जाती है, अर्थात रिश्ते बचाए जाते हैं। नहीं तो लोग तो तोड़ने ही बैठे हैं, पल भर में आदमी तोड़ देता है। समझदारी नहीं है लोगों के अंदर।